1.4.1 विविधता, तत्य और प्रमान, variation and evidences related to it गलापा गोस में डार्विन को तत्य के रूप में कई प्रकार के जिवाश्म मिले यहां के वर्मी, आर्माडिलों का जिवाश्म या दर्शारा था कि पुर्व के वर्मी काफी बड़े थे जबकि उस समय डार्विन ने जिन वर्मियों का अध्यन किया वे आकार में छोटे थे जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं उनकी मन में यह बात आई कि समय के साथ वर्मियों में बदलाव आया है जिवाश्मों के अध्यन से हम क्या पता लगा सकते हैं डार्विन ने कई अन्य जीवों के जिवाश्म जैसे घोंगे सरिस रिपो स्तंधारियों के अध्यन से बताया कि जिवाश्म पूर्व तथा वर्तमान में पाय जाने वाले जीवों के आपसी संबन की साथ साथ वर्तमान में पाय जाने वाले जीवों के आपसे संबन दर्शाने वाली महत्पुन कड़ी है गलापा गूस के फिंच जाती के पक्षियों का अध्यन करते समय डार्विन कुछ और तथ्यों के बारे में विचार करने लगे फिंच हमारे देश की गौरईया के जाती से मिलते जुलते हैं गलापा गूस में डार्विन ने लगबट 15 अलग तरह के फिंच का अध्यन किया उन्होंने देखा कि वैसे तो सारे फिंच एक जैसे है मगर अलग-अलग तापों पर मिलने वाले फिंच थोड़े अलग थे खासकर इनकी चौँच और पंक के रंग में बहुत अंतर नजर आया डार्विन ने सभी फिंच की चौँच को नापा तो अश्यर चकित हुए कि उनकी चौँच में इतनी विवित्ता कैसे है उन्होंने देखा कि अलग-अलग चौँच वाले फिंच का भोजन भी अलग-अलग था कुछ भीच खाते थे, कुछ फल, कोई कीड़े खाते, तो कोई फूलों का रस चूसते गलापा गूस के टापों में किसी टापो पर कीड़े थे तो कही ऐसे पौधे, जिनके बीच कठोरावरण वाले थे तो कही नरमफलवाले पौधे भी थे जितनी विवित्ता चोँच में थी, उतनी ही विवित्ता खादिस अंसादनों की उपलबधतां में भी दिखाए दी अर्थात कारे के अनुसार चोच में विवित्ताय थी डार्विन का मानना था कि यहां फिंच एक्वेडोर चित्र के अनुसार से उड़कर गलापा गोस पहुचे होंगे और फिर अलग-अलग टापों के अलग-अलग परिवेश में जीने लगे यहां इसले संभो हुआ होगा क्योंकि फिंच की प्रजाती में भी विवित्ताय थी एक जैसी चोंच वाले पुर्वजों से कारे के अनुसार फिंचों की चोंच में विवित्ताय सजातीय लक्षन होमोलोगस केरेक्टर था और डार्विन ने इसे एक महत्पूर्ण प्रमान माना सजातीय लक्षन क्या है आईए इसका अवलोकन एक क्रिया कलाप से करे पहले पौधों में फिर जन्तूं में